Good morning. B.COM FIRST YEAR की COST ACCOUNTING की आज सेवनटीन्थ क्लास हम स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर फाइव हम पढ़ रहे हैं लेबर कंट्रोल सेकंड। इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक हम प्रीवियस क्लासेस के अंदर सॉल्व कर चुके हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन से स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, पेज नंबर फाइव पॉइंट फोर थ्री पर गिवन है। एक वर्कर है जिसको कि छः रुपये प्रति घंटा की दर से भुगतान होता है, देन रेट पर आवर हमारी कितनी है, रुपीज़ सिक्स है। ओके, आगे बोल रहे हैं पाँच दिन वाले एक सप्ताह में पैंतालीस कार्यशील घंटे होते हैं। पाँच दिन होते हैं एक सप्ताह में, मतलब कि एक वीक में पाँच वर्किंग डे होते हैं और उन फाइव वर्किंग डेज में टोटल कितना काम होता है, फोर्टी फाइव आवर्स का। ठीक है, कार्यस्थल पर मशीनों की देखरेख के लिए एवं स्वीकृत अवकाश हेतु अनुपस्थिति के लिए चौबीस मिनट प्रतिदिन की छूट दी जाती है। मतलब चौबीस मिनट्स पर डे के हिसाब से आपको कहा गया है कि ये चौबीस मिनट्स पर डे आप काम नहीं करेंगे, मतलब उन्हें भी पता है कि प्रोडक्शन नहीं होगा, एक तरीके से छूट दे रहे हैं किसके लिए, तो मशीन वगैरह के मेंटेनेंस और इन सारी देख रेख चीज़ों के लिए चौबीस मिनट प्रतिदिन की छूट दी जाती है। तो ये तो हमारा नॉर्मल आइडल टाइम है। छूट मतलब मेंटेनेंस और वो सारे जो काम होते हैं वो सब क्या होता है, आइडल टाइम, क्योंकि उस दौरान कोई प्रोडक्शन तो होता नहीं, तो ये कार्यहीन समय होता है, तो ये आइडल टाइम है और ये नॉर्मल आइडल टाइम है जो कि होता ही है। ठीक है, उसके उपकार्य पत्रक से एक लेबर के उप-, जॉब वर्क का जो उसका जॉब कार्ड है उससे पता चल रहा है कि विभिन्न उपकार्यों पर उसके द्वारा बिताया गया समय कितना है। उसने तीन जॉब्स पर काम करा है, जॉब नंबर वन ज़ीरो फोर, टू ज़ीरो वन एंड थ्री वन फाइव, और तीनों पर उसने कितने कितने घंटे काम किया है। तो बता रहे हैं जॉब नंबर वन ज़ीरो फोर पे फिफ्टीन आवर्स, जॉब नंबर टू ज़ीरो वन पे thirteen hours and then job number three one five पे ट्वेल्व आवर्स। देखिए अब इनके टोटल अगर हम करें तो ये तो होते हैं फोर्टी आवर्स। बोल रहे कि उसने फोर्टी फाइव आवर्स का काम किया। फिर आइडल टाइम तो कुछ तो हमें नॉर्मल आइडल टाइम की इन्फॉर्मेशन है, फिर भी अगर डिफरेंस आता है ना तो वो क्या होगा, तो उसके लिए आगे बोल रहे कि पावर उपलब्ध न होने से समय की हानि हुई। बताइए कि उस श्रमिक के पारिश्रमिक को लागत लेखों में किस प्रकार से लिखा जाएगा। देखिए सबसे पहले तो हम ये देख लें कि क्या कोई एबनॉर्मल आइडल टाइम है क्या। क्यों? क्योंकि ये बोल रहे कि पावर उपलब्ध न होने के कारण समय की हानि हुई, मतलब लाइट्स नहीं थी, पावर नहीं था, और पावर नहीं होने की वजह से अगर टाइम आइडल रह जाता है तो उसको एबनॉर्मल आइडल टाइम कहा जाता है। हमने पढ़े थे ना दो तरीके के idle time, normal idle time and abnormal idle time. तो नॉर्मल तो वो होता है जिसको चाहकर भी रोक नहीं सकते, तो जो मशीन की मेंटेनेंस वगैरह उनके लिए आइडल टाइम जो है वो तो कंपलसरी है, होगा ही, हमें पता है। लेकिन एबनॉर्मल पावर उपलब्ध नहीं हुआ, इससे अगर टाइम लॉस हुआ है तो ये तो एबनॉर्मल आइडल टाइम है, क्योंकि इसे रोका जा सकता है और ये कोई नॉर्मल चीज़ नहीं है। तो एबनॉर्मल क्या कुछ है ये पता करना पड़ेगा। देखिए स्टार्ट करते हैं। टोटल वर्किंग आवर्स फोर्टी फाइव आवर्स है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। अब इसमें देखिए जॉब पर उसने कितना काम किया है, तो फिफ्टीन प्लस, फर्स्ट जॉब पर उसने फिफ्टीन आवर्स का काम किया, सेकंड पर थर्टीन ऑन ट्वेंटी, मतलब time spend on job, different different jobs पे उसने कितना टाइम स्पेंड किया है, टोटल फोर्टी आवर्स का। सिंपल चीज़ है, चालीस घंटे उसने कहाँ स्पेंड कर दिए जॉब्स में। एक हमें इन्फॉर्मेशन है नॉर्मल आइडल टाइम की, क्या बोल रहे हैं, ट्वेंटी फोर मिनट्स पर डे, तो इंटू फाइव मतलब कि एक सौ बीस मिनट और डिवाइड करेंगे सिक्सटी से, यानी कि टू आवर्स का आपका नॉर्मल आइडल टाइम है एक वीक में। अब मैंने इंटू फाइव क्यों किया, तो देखो बोल रहे हैं कि एक दिन में चौबीस घंटे की आपको छूट दी जाती है, तो पाँच दिन का एक सप्ताह है ना, तो पाँच दिन में कितनी छूट हो गई, एक सौ बीस मिनट। एक सौ बीस मिनट का मतलब दो घंटे तो नॉर्मल आइडल टाइम हो गया। तो अब जो बचा है वो क्या है, एबनॉर्मल आइडल टाइम। बहुत सिंपल सी बात, कितना, तो forty five minus forty plus two, that means three hours का हमारा एबनॉर्मल आइडल टाइम होगा। समझ में आई चीज़, क्या किया हमने, क्लियर है चीज़ें आप लोगों को। हमने नॉर्मल आइडल टाइम निकाल दिया, एबनॉर्मल आइडल टाइम निकाल दिया। चालीस घंटे तो उसने काम किया, दो घंटे नॉर्मल आइडल टाइम का, तीन घंटे एबनॉर्मल का, और टोटल पैंतालीस दिन जो, सॉरी पैंतालीस घंटे का जो काम बोला गया वो हो गया यहाँ पर। क्लियर। अब इसके बाद हमें वेजेस फाइंड आउट करनी है। तो देखिए नॉर्मल आइडल टाइम के लिए नॉर्मल रेट से वेजेस दी जाती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, बट एबनॉर्मल आइडल टाइम के लिए वेजेस तो दी जाएगी, लेकिन, लेकिन वो वेजेस कहाँ चार्ज होती है, कोस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में, इन जॉब्स के अकाउंट के अंदर चार्ज नहीं होती है। तो देखिए हम बनाते हैं फॉर्मेट हमारा, कैलकुलेशन ऑफ टोटल वेजेस। हमारे पास तीन तरीके की जॉब है ना, तीनों के लिए कॉलम्स बना लेते हैं। जॉब नंबर, तीनों के जॉब नंबर्स लिख देते हैं हम, one zero four, two zero one and three one five. One zero four, two zero one, three one five, ये जॉब नंबर। ओके, अब हमें क्या-क्या देना है, तो देखिए सब यहाँ पर बोनस के रिगार्डिंग तो कहीं कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि स्टैंडर्ड टाइम या फिर ऐसी कोई चीज़ तो दे ही नहीं रखी है। तो सिंपल सा है, basic wages for working hours, जो आपने काम किया है उसके लिए आपको कितना वेजेस दिया जाएगा। तो यहाँ देखिए पंद्रह घंटे, सेकंड में तेरह घंटे, थर्ड में बारह घंटे, और रेट का है आपकी rupees six, then fifteen into six ninety, Thirteen into six and then twelve into six, यही होगा ना। यहाँ पर हम आ, हमारी कोई भी ना तो ओवर टाइम जैसा कुछ है और ना ही यहाँ पर कोई भी बोनस जैसा कुछ रहेगा। क्यों? क्योंकि बोनस कब होता है? जब हमें स्टैंडर्ड टाइम की इन्फॉर्मेशन हो, टाइम सेव्ड हो, हमें कोई क्वेश्चन के अंदर बोला हुआ हो कि रो वन प्रीमियम है या इतना परसेंट बोनस दिया जाता है, तब तो ना हम कुछ बोनस वगैरह करेंगे। यहाँ पर तो ऐसा कुछ है ही नहीं। तो चलो सॉल्व कर दो, ये सेवेंटी टू, ये सेवेंटी एट, ये हमारी क्या हो गई, बेसिक वेजेस हो गई। अब जो हमारा टोटल आइडल टाइम रहा है ना दो घंटे का, ये तो टोटल है, उसने एक सप्ताह के अंदर तीन जॉब्स पर काम किया और दो घंटे का आइडल टाइम मिलाकर तीनों जॉब्स का है ना। तो यहाँ देखिए अब हम लिखते हैं wages for normal idle time. आपका जो नॉर्मल आइडल टाइम है उसके लिए क्या किया जाएगा, वेजेस का पेमेंट तो किया जाएगा, कितना, तो टू इंटू मतलब टू आवर्स के लिए रुपीज़ सिक्स पर आवर के हिसाब से कितना पेमेंट होगा, रुपीज़ ट्वेल्व का। अब ये जो बारह रुपये की वेजेस है, क्योंकि ये तो नॉर्मल आइडल टाइम है तो ये तो आपके कॉस्ट अकाउंट्स के अंदर चार्ज होगी होगी। तो कहाँ चार्ज होगी, तो इन तीनों जॉब्स में ही तो चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि एक ही पर्सन की ये तीनों जॉब, उसने इन तीनों जॉब्स के अंदर काम किया और उसी से रिलेटेड बारह रुपये की वेजेस उसको दी गई है। तो इस बारह रुपये को इन तीनों जॉब्स में बांटा जाएगा। किस रेशियो में बांटे, तो वर्किंग आवर्स के रेशियो में, क्योंकि हमें कोई इन्फॉर्मेशन अदर है नहीं यहाँ पर, तो हम वेजेस के रेशियो में बांट दें या फिर वर्किंग आवर्स, सेम ही आएगा रेशियो तो, क्योंकि सब इंटू सिक्स इंटू सिक्स ही कर रखा है तो डिवाइड बाय सिक्स करेंगे तो भी वही चीज़ आनी है। तो अब हम यहाँ करेंगे add wages for normal idle time, तीनों में कितनी, तो रुपीज़ ट्वेल्व किस रेशो में जाएगा, fifteen is to thirteen is to twelve. समझ में आ रही है चीज़, हमने क्या किया, तो इसको बारह रुपये जो नॉर्मल आइडल टाइम के लिए वेजेस दी गई है ना, उसको हमें इनकी ही जॉब्स के अंदर बांट के कॉस्ट अकाउंट्स के अंदर शो करना पड़ेगा, वरना कहाँ लिखेंगे। एबनॉर्मल की तो चलो कोस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में डायरेक्टली डेबिट हो जाएगी, लेकिन ये नॉर्मल आइडल टाइम की वेजेस नॉर्मल वेजेस की तरह ही होती है और इसलिए इसको हमें अपनी पर्टिकुलर जॉब्स के अंदर चार्ज करना पड़ेगा। तो अब तीन जॉब है तो हमने वर्किंग आवर्स के रेशो में क्या कर दिया, उस टोटल बारह रुपए की वेजेस को डिस्ट्रीब्यूट करना है। समझ में आ रही है चीज़? तो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। चलिए ट्वेल्व को फिफ्टीन थर्टीन ट्वेल्व के रेशियो में बांटना है। यहाँ आएगा four point five, then three point nine, three point six, तो ये आ जाएगी total wages to be charged.
ये तो है नॉर्मल वेजेस जिसमें कि नॉर्मल वर्किंग आवर्स और नॉर्मल आइडल टाइम की वेजेस भी होगी। तो हम क्या कहेंगे कि जॉब नंबर वन ज़ीरो फोर में टोटल 94.5 की वेजेस चार्ज की जाएगी, जॉब नंबर 201 में 81.9 की वेजेस और जॉब नंबर 315 में 75.6 रुपीज़ की वेजेस को डेबिट कर दिया जाएगा या वो वहाँ पर चार्ज कर दी जाएगी। Then now wages for abnormal idle time, अभी जो थ्री आवर्स का एबनॉर्मल आइडल टाइम है उसके लिए भी वेजेस तो देनी ही पड़ेगी। देन रुपीज़ एटीन, और इन रुपीज़ एटीन के साथ क्या किया जाएगा, इनको आप पर्टिकुलर किसी जॉब में तो डाल ही नहीं सकते हो क्योंकि ये एबनॉर्मल आइडल टाइम है और एबनॉर्मल कॉस्ट जितनी भी होगी ना कॉस्टिंग के अंदर सारी की सारी कहाँ चली जाएगी, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। Then transferred in costing profit and loss account. Hindi में हम लिखेंगे कि असामान्य कार्यहीन समय के लिए दी जाने वाली अठारह रुपए की वेजेस को हम लागत लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर देंगे। Will be charge to costing profit and loss account. समझना इस चीज़ को, आई थिंक ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो रही होगी। एबनॉर्मल आइडल टाइम पढ़ते समय मैंने बताया था कि उसकी जो वेजेस होगी उससे रिलेटेड जो कॉस्ट होगी ना वो हमेशा कोस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगी। तो यही हमने यहाँ पर किया है। ये हमारा क्वेश्चन समझ में आई चीज़। तो सबसे पहले हमने टोटल 45 आवर्स का जो वर्किंग टाइम था उसके तीन पार्ट किए, क्योंकि क्वेश्चन की इन्फॉर्मेशन ही ऐसी है। 40 आवर्स तो हमें दिख रहे काम किया, 2 आवर्स हमें इन्फॉर्मेशन है कि ये नॉर्मल आइडल टाइम हो सकता है, remaining 3 will be abnormal idle time. उसके हिसाब से वेजेस निकाली तो नॉर्मल आइडल टाइम की वेजेस बिल्कुल नॉर्मल बेसिक वेजेस की तरह ही बढ़ती है, इसलिए टोटल जो बारह रुपये की वेजेस थी हमने तीनों में वर्किंग आवर्स के रेशो में बांट दी। उसके बाद एबनॉर्मल आइडल टाइम की जो वेजेस आई उसको कोस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर क्रेडिट सॉरी डेबिट किया जाता है, इसलिए वो कहाँ ट्रांसफर हो जाएगी, सीधी कोस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ओके, क्वेश्चन नंबर 14 हम देखते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है कि एक कारखाने में ए और बी दो लेबर है, एक ही प्रकार की सामग्री जिसकी लागत प्रत्येक के लिए सौ रुपये यानी कि हंड्रेड रुपीज़ की कॉस्ट का मटेरियल यहाँ पर चार्ज होता है एक लेबर के लिए। ओके, और एक जैसे उत्पाद का निर्माण करते हैं, ठीक है। दोनों लेबर्स के लिए बोल रहे हैं कि सामान्य श्रम की दर भी समान है, यानी कि रेट पर आर भी उनकी इक्वल है दोनों की। ओके, आगे आपको बोल रहे हैं उन्हें मजदूरी का भुगतान रोवन योजना के अंतर्गत किया जाता है, यानी बोनस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, time saved into rate per hour into actual time upon standard time. Fine. उन्हें निम्न सूचनाओं से श्रम की प्रति घंटा सामान्य दर, आपको rate per hour find out करनी है। इन्फॉर्मेशन दे रखी है वर्कर ए और वर्कर बी दोनों के लिए, टाइम अलाउड दे रखा है, टाइम टेकन दे रखा है, तो डिफरेंस टाइम सेव्ड हो जाएगा, ठीक है। ओवरहेड रेट पर आवर दे रखी है रुपीज़ वन, फैक्ट्री कॉस्ट दे रखी है one ninety three point seven five और इधर दे रखी है टू जीरो फाइव। दोनों वर्कर्स के लिए इन्फॉर्मेशन, तो दोनों में से किसी भी एक की इन्फॉर्मेशन को आप बेस बना लो।
दोनों की में से किसी भी एक लेबर की इन्फॉर्मेशन को बेस बना के हम लोग rate per hour find out कर सकते हैं। ए की चाहे और बी की भी कर सकते हैं। तो मैंने वर्कर ए की इन्फॉर्मेशन को बेस बनाया और उसके हिसाब से rate per hour find out करी। तो देखिए कैसे किया। सबसे पहले स्टैंडर्ड टाइम ए का फोर्टी आवर्स ही रखा है, actual time 25, then time saved will be 15 hours. After that हमें क्वेश्चन के अंदर इन्फॉर्मेशन गिवन है कि फैक्ट्री कॉस्ट 193.75 की है। फैक्ट्री कॉस्ट का मतलब क्या होता है? Material plus labour plus overhead. Then हमने लिखा factory cost is equals to material plus labour plus overhead. Factory cost है 193.75, मटीरियल 100, लेबर हमें नहीं पता है, अब फाइंड आउट हो जाएगा। देन ओवरहेड, तो ओवरहेड की रेट हमें दे रखी है वन रुपीज़ वन पर आवर, तो 25 आवर्स के लिए कितना हो गया 25। देन हमने यहाँ से लेबर फाइंड आउट किया, कितना है 68.75 रुपीज़। सिंपल। अब लेबर टोटल हमें पता चल गया। देन टोटल वेजेस क्या होगी as per Rowan premium plan. Then total wages is equals to basic pay plus bonus. Formula में देखते हैं एक बार, टोटल वेजेस तो हमें पता है कि 68.75 है, इसको रखा। बेसिक का formula actual time into rate per hour plus bonus का formula time saved into rate per hour into actual time upon standard time. अब यहाँ से हम क्या करते हैं, रेट पर आवर को कॉमन ले लेते हैं, दोनों में सेम है, ले लिया common. 68.75 is equals to rate per hour और बाकी हमने फॉर्मूला को एज इट इज़ लिखा। अब इसके बाद हम इस फॉर्मूला के अंदर क्या करेंगे, वैल्यूज़ रखेंगे। Then 68.75 is equals to rate per hour as it is रखा, एक्चुअल टाइम 25 आवर्स का, time saved 15 into actual time upon standard time, formula में वैल्यूज़ रखी, सॉल्व किया, कैसे किया तो 25 और इसको पूरा सॉल्व किया 9.375, तो इसी को आगे लिखा है 68.75 is equals to rate per hour into 34.375, then rate per hour अगर चाहिए तो इसमें डिवाइड किया और हमारे पास आ गई रुपीज़ टू पर आवर के हिसाब से उसकी बेसिक वेजेस की रेट। समझ में आई चीज़? तो ये बहुत सिंपल सा था, छोटा सा क्वेश्चन। मैंने वर्कर ए के इन्फॉर्मेशन को बेस बना के लिया है, आप वर्कर बी से भी कर सकते हैं, रेट वही आएगी, सेम आएगी, क्योंकि पहले ही बोला हुआ ना कि दोनों वर्कर्स के लिए वेजेस की जो रेट है वो सेम है, तो आप वर्कर बी के लिए भी सेम इसी मेथड से ट्राई करके देखिए, बिल्कुल rate per hour rupees two ही आएगी। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 14 सॉल्व हुआ। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 15 पर। देखिए एक जॉब में निम्नलिखित विवरण आपको दे रखे हैं, वेजेस के रेट दे रखे हैं रुपीज़ थर्टी पर आवर। तो क्वेश्चन नंबर 15 सबसे पहले हमें दे रखी है rate per hour is equals to rupees thirty. Okay, after that हमें बोल रहे हैं स्टैंडर्ड टाइम अलाउड 60 आवर्स। चलो उसके बाद actual time taken over by 3 workers, तीन वर्कर्स की इन्फॉर्मेशन है, राम, श्याम एंड मोहन, तीनों का एक्चुअल टाइम अलग अलग है, एक का है 40 आवर्स, एक का 30 आवर्स, एक का 24 आवर्स। आपको इन तीनों श्रमिकों के कुल अर्जन व प्रति घंटा अर्जन की गणना करनी है और परिणामों की विवेचना करनी है। यदि मजदूरी का भुगतान किया जाए, first time rate, second piece rate, third Halsey 50% premium, then fourth Rowan premium and fifth Emerson premium. Okay, पांचों मेथड से हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो एक वर्कर के लिए मैं करवा देती हूँ, चलिए राम के लिए करते हैं। देखिए वर्कर राम के लिए हम कैलकुलेशन करते हैं। Standard time 60 hours, actual time उसने 40 आवर्स में कंप्लीट किया, then time saved will be 20 hours. First हमें क्या बोल रहे हैं, फर्स्ट मेथड हमारा है time rate, time rate, then total wages. Time rate में क्या होता है, बहुत सिंपल, कोई बोनस नहीं, कुछ नहीं, actual time into rate per hour, then actual time 40, rate per hour 30, then rupees 1200, then wages per hour. हमें क्या बोला है कि पर आवर इन्होंने कितना अर्न किया वो निकालना है। देन इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है, simple, total wages upon actual time, then is equals to 1200 upon 40 is equals to rupees 30 per hour. इस तरह सभी के लिए निकालना है। राम के लिए मैंने निकाली, फर्स्ट मेथड किया हमने अभी। Second piece work rate, piece work method में total wages is equals to क्या बताया था, standard time into rate per hour, then standard time is 60 hour, standard time सभी वर्कर्स के लिए बिल्कुल सेम है, देन ये रुपीज़ 1800, वही वेजेस पर आवर सब में निकालनी है। फॉर्मूला मैं वापस से नहीं लिख रही हूँ, total wages upon actual time, then actual time हमारा कितना है यहाँ पर 40 आवर्स, तो 1800 को डिवाइड कर दो 40 से, 1800 upon 40 is equals to rupees 45 per hour, simple. उसके बाद थर्ड हमें बोले हैं हेल्थ से प्रीमियम प्लान, तो हेल्थ से के प्लान के अंदर क्या होती है, total wages, then total wages is equals to basic plus bonus, then basic का formula actual time into rate per hour, bonus का formula time saved into rate per hour into 50%, rate दे ही रखी है 50%, then 40 into 30 plus time saved हमारा कितना है 20 आवर्स, then 20 into 30 into 50%, तो ये आ गया 1200 और ये आ गया 300, टोटल हो गई रुपीस 1500। सिंपल। तो वेजेस पर आवर निकालनी है दूसरी चीज़ इसमें, तो wages per hour is equals to total wages upon actual time, तो टोटल वेजेस हमारी 1500 रुपये की और एक्चुअल टाइम टेकन है 40 आवर्स, देन ये आ गया 37.50 पर आवर। समझ में आ रही है ना चीज़ें? मैं इतना फास्ट करवा रही हूँ क्योंकि ये सारे मेथड्स हम पहले कर चुके हैं बहुत बार, तो इनमें कोई दिक्कत आप लोगों को आएगी नहीं। नेक्स्ट हमें फोर्थ मेथड बोला है रोवन प्रीमियम प्लान, तो रो वन के प्रीमियम प्लान में टोटल वेजेस का तो मतलब वही है, total wages is equals to basic plus bonus. Basic का फॉर्मूला वो ही actual time into rate per hour, but bonus का फॉर्मूला यहाँ पर हेल्थ से डिफरेंट रहेगा। बोनस का फॉर्मूला क्या होगा, time saved into rate per hour into actual time upon standard time. Solve करें, एक्चुअल टाइम तो फोर्टी आवर्स है, rate per hour thirty, time saved इसका twenty into rate per hour in thirty है और एक्चुअल टाइम फोर्टी और स्टैंडर्ड टाइम सिक्सटी। सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गया, बोनस आ गया रुपीज़ सिक्सटीन हंड्रेड का, total wages, then wages per hour हमें प्रति घंटा भी निकालना है ना, then total wages upon working hours, then it equals to rupees forty per hour. Fourth method भी हमारा कंप्लीट, बहुत सिंपल। अब आता है हमारा मेथड नंबर फाइव, वो है हमारा इमर्सन प्लान। हम्म, तो इमर्सन प्लान का आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन आया है अभी। इमर्सन प्लान हमने पढ़ा था। इमर्सन प्लान में सबसे पहली चीज़ जो निकलेगी ना वो निकलेगी परसेंटेज ऑफ एफिशिएंसी। उसके हिसाब से हम अपने टेबल में देखेंगे less than sixty six point six seven percent, more than sixty six point six seven, up to hundred, then more than hundred percent, कौन से एफिशिएंसी के लेवल में आता है। तो परसेंटेज ऑफ एफिशिएंसी निकालने का फॉर्मूला, तो देखिए ये हमारा क्वेश्चन प्रोडक्शन बेस्ड नहीं है, क्वेश्चन हमारा क्या है, टाइम बेस्ड है। टाइम बेस्ड है मतलब हम क्या करेंगे हमारे परसेंटेज ऑफ एफिशिएंसी के लिए, तो देखिए जब हमारा स्टैंडर्ड टाइम ज़्यादा हो तो पर्सन एफिशिएंट कहलाएगा कि उसने कम टाइम में काम कंप्लीट किया। Then formula will be standard time upon actual time into hundred, standard time sixty, actual time forty into hundred करो। समझ में आ रही है चीज़? तो यहाँ परसेंटेज आएंगे वन फिफ्टी परसेंट। ये पर्सन वन फिफ्टी परसेंट के एफिशिएंसी वाला है। तो अब वेजेस क्या मिलेगा, basic plus bonus. Okay, basic का actual time into rate per hour, then bonus. अब यहाँ पर बोनस क्या होता है, तो बोनस में यहाँ मिलती है ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक पे, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट से ऊपर वाली कैटेगरी में आ रहा है। Then additional fifty percent of basic pay, क्योंकि हंड्रेड से कितना ज़्यादा है इसका, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है ना, तो उसको एक्स्ट्रा फिफ्टी परसेंट बोनस मिलेगा। यही पढ़ा था हमने इमर्सन प्रीमियम प्लान में कि अगर वो हंड्रेड से ऊपर चला जाता है तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक पे तो मिलना है, नो प्रॉब्लम, लेकिन उसके अलावा भी हंड्रेड से जितना ज़्यादा है उतने परसेंट का एक्स्ट्रा बोनस। तो करे solve, actual time into rate per hour forty into thirty plus Twenty percent of twelve hundred plus fifty percent of twelve hundred. Twelve hundred मतलब बेसिक पे, आपका बेसिक पे कितना है? चालीस आवर्स के हिसाब से rupees thirty per hour, then बारह सौ प्लस दो सौ चालीस प्लस छः सौ, ये हमारी टोटल वेजेस। समझ में आई चीज़? तो इमर्सन प्रीमियम प्लान इस क्वेश्चन में पहली बार आया है, इसलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन भी सॉल्व करवा दिया। इमर्सन से हमने टोटल वेजेस निकाल ली, देन हम यहाँ पर अब निकाल लेते हैं वेजेस पर आवर। तो कोई दिक्कत है इसमें नहीं, दो हज़ार चालीस में चालीस का भाग दे दो, आपके पास आ जाएगी पर आवर वेजेस कितनी है, fifty one rupees fifty one per hour. समझ में आई चीज़? तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो था उसमें वर्कर फर्स्ट जो हमारा राम था उससे रिलेटेड काम मैंने किया। अब श्याम और मोहन इन दोनों से रिलेटेड चीज़ें आप खुद सॉल्व करेंगे, इमर्सन प्लान से भी हो जाएगा, बिल्कुल यही मेथड फॉलो करना। देखना अगर परसेंटेज एफिशिएंसी sixty six point six seven से कम आ रही है, no bonus, just basic wages. Sixty six point six seven से हंड्रेड के बीच आ रही है, then basic plus twenty percent premium bonus on basic wages. उसके अलावा मोर देन हंड्रेड परसेंट आ रही है तो यही मेथड है, बेसिक प्लस ट्वेंटी परसेंट तो मिलेगा, फिर हंड्रेड से जितना ज़्यादा उतना एडिशनल बोनस हो जाएगा ये क्वेश्चन सॉल्व। देन ओके, और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है ना वो बोल रहा है कि एक कार्य हेतु प्रमाप समय है आठ घंटे, standard time eight hours, rate per hour of wages eight hours. निम्नलिखित सूचनाओं से विवरण तैयार कीजिए। फर्स्ट आपको बोनस अर्न बताना है, टोटल अर्निंग ऑफ लेबर बतानी है, आवरली अर्निंग्स बतानी है। हेल्से विधि में समय बचत का पचास प्रतिशत बोनस और रोवन विधि में प्रति घंटे उत्तरोत्तर होगा। अब आप समझिए कि यहाँ आपको एक्चुअल टाइम तो दे ही नहीं रखा है, क्या बोल रहे हैं, हेल्थ से फिफ्टी परसेंट और रोवन वाले से भी आपको सॉल्व तो करना है, but there is no actual time. तो फिर अब इस क्वेश्चन को जब हम सॉल्व करते हैं ना, स्टैंडर्ड टाइम कितना है, एट आवर्स का है ना, तो इस क्वेश्चन को कितनी बार सॉल्व करेंगे कि if actual time is one hour, two hour, three hours, four hours, five hours, six hours, seven hours and eight hours, आठ बार इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। और मेथड वही रोवन से हेल्थ से, रोवन से हेल्थ से। तो ये क्वेश्चन अगर आप लोग चाहें तो करें, आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए, अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो। वैसे करेंगे तो प्रैक्टिस ही बढ़ेगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर नहीं चाहे तो इस क्वेश्चन को स्किप भी किया जा सकता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है इसके अंदर। तो मैं तो इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करवाऊंगी, लेकिन आप लोग चाहे तो कर सकते हैं। एक बार एक्चुअल आवर्स, वर्किंग आवर्स जो एक्चुअल टाइम है उसको एक मान लो, एक घंटा माना तो स्टैंडर्ड टाइम आठ घंटे, एक्चुअल टाइम एक घंटे, टाइम सेव्ड सेवन, तो उसके हिसाब से बोनस वेजेस की कैलकुलेशन। इसी तरीके से one two three four seven five six seven eight, one two three four five six seven eight तक सारी कैलकुलेशंस करनी है। तो क्वेश्चन अगर आप चाहें तो सॉल्व करिएगा, अदरवाइज क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में जो दो वर्कर्स बच रहे हैं ना, श्याम और मोहन, उनसे रिलेटेड तो आपको करना ही है। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी खत्म होता है। देन क्वेश्चन चैप्टर नंबर फाइव हमारा लेबर कंट्रोल सेकंड ओवर हुआ और इसी के साथ हमारी COST ACCOUNTING की फर्स्ट यूनिट खत्म होती है। टोटल थ्री यूनिट्स होगी।
उसमें से फर्स्ट यूनिट में जो हमारे पांच चैप्टर्स थे वो पांचों चैप्टर्स हमने पढ़े, पांच चैप्टर्स खत्म हुए। साथ ही ले, आ, मटी-, कोस्ट के हमारे जो दो एलिमेंट्स थे वो भी ख़त्म हो गए, मटीरियल पढ़ लिया, लेबर हमने पूरा पढ़ लिया। अब सेकंड यूनिट हम स्टार्ट करेंगे। अब हम पढ़ेंगे कोस्ट के थर्ड एलिमेंट ओवरहेड के बारे में, ठीक है। तो अभी तक जो हमने पढ़ा है उसको वापस आप अच्छे से पढ़िए, बुक के अंदर जो इलस्ट्रेशंस वगैरह दे रखे हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। इसके अलावा बुक में जो शॉर्ट और वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन हैं उनको भी सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो अगली क्लास से हम ओवरहेड स्टार्ट करेंगे। Thank you.